हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा तीन के सामाजिक अध्ययन की किताब meri dilli का पाठ तेरह, दिल्ली की सैर वन। तो बच्चों आपने ये पाठ पढ़ा ही होगा, आज हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, इन चित्रों की पहचान कर इनके नाम लिखिए। तो बच्चों पहला चित्र है लाल किले का, दूसरे चित्र में है बच्चों कुतुब मीनार, ये कुतुब मीनार का चित्र है, और तीसरा चित्र है बच्चों हुमायूं के मकबरे का। अगला क्वेश्चन है, हो हो बस का क्या लाभ है? तो इसका आंसर है, यह बस लोगों को दिल्ली की मशहूर और सुंदर इमारतों और स्थानों की सैर करवाती है। हम एक बार टिकट लेकर किसी भी हो हो बस में बैठ सकते हैं, पूरे दिन हमें बस छूटने की चिंता नहीं रहती है। अगला क्वेश्चन है, ऊपर की तीनों इमारतों में से आपने कौन सी इमारत देखी है, कब देखी है, बताइए। तो बच्चों पहली इमारत है लाल किला। मैं स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अपने माता-पिता के साथ वहां गया था। तो बच्चों आप जिस भी अवसर पर लाल किला देखने गए तो आप उस अवसर को यहाँ पर लिख सकते हैं। दूसरी है कुतुब मीनार। मैं पिछले वर्ष अपने चाचा के साथ कुतुब मीनार देखने गया था। तो बच्चों यदि आप कुतुब मीनार देखने गए हैं और जिसके साथ भी गए हैं तो आप उसके बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं। तीसरा है बच्चों हुमायूं का मकबरा। मैंने इसे अभी तक नहीं देखा है। तो बच्चों यदि किसी ने इसे देखा है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि मैंने इसे देखा है, और आप जिसके भी साथ गए हैं आप उसके बारे में भी यहाँ लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपके घर या स्कूल के पास भी पुराने ज़माने की कोई इमारत जरूर होगी, उसे देखने के लिए जाइए, उसके बारे में लिखिए। तो इसका आंसर है बच्चों, इमारत का नाम जैन सामुदायिक भवन, इमारत का रंग ईंट जैसा लाल, इमारत के बनाने में लगी सामग्री, सामग्री बोलते हैं सामान को, तो इसे बनाने में लगा सीमेंट और रेत। तो बच्चों आपके पास जो भी इमारत है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि आपके आसपास कोई भी इमारत ना बनी हो, तो आप उसके बारे में यहाँ लिख सकते हैं। अब बच्चों इमारत की विशेष बातें हैं। यह जैन समाज के लोगों द्वारा दिए गए चंदे की राशि से सन 1970 में बनवाया गया था। बच्चों चंदा बोलते हैं पैसा इकट्ठा करना, और इकट्ठे पैसे को ही चंदा कहा जाता है।
इमारत का उपयोग। इमारत का प्रयोग सामुदायिक कार्यों के लिए होता है। इमारत देखने के लिए टिकट लगता है या नहीं लगता है तो कितना? तो टिकट नहीं लगता है। इमारत कितनी पुरानी है? तो इमारत पचास साल पुरानी है। तो बच्चों, आपके यहाँ की इमारत की जो भी विशेष बातें हैं आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में उपयुक्त शब्द खाली स्थानों में लिखिए। फर्स्ट है, कुतुब मीनार में मंजिलें हैं। तो बच्चों, कुतुब मीनार में कितनी मंजिलें हैं? पांच। ज्यादातर पुरानी इमारतों में पत्थर मिलता है। कौन सा पत्थर मिलता है? बलुआ पत्थर। नेक्स्ट है, हो हो बस का रंग कैसा होता है? नीला। कुतुब मीनार में है तो कुतुब मीनार कहाँ पर है? कुतुब मीनार मेहरौली दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? तो हुमायूं की पत्नी हाजी बेगम ने बनवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल किला, जामा मस्जिद, आगरा का ताजमहल किसने बनवाया था? तो ये सभी शाहजहां ने बनवाए थे। लाल किला किन चीजों से बना है? तो लाल किला बलुआ पत्थर से बना है। अगला क्वेश्चन है, भारत अंग्रेजों की गुलामी से कब आजाद हुआ? तो भारत अंग्रेजों की गुलामी से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजाद हुआ। कुतुब मीनार की ऊंचाई कितनी है? तो कुतुब मीनार की ऊंचाई है 73 मीटर, यानी कि तिहत्तर मीटर। अगला क्वेश्चन है, वे कौन से राजा एवं शासक थे जिन्होंने कुतुब मीनार का निर्माण करवाया? तो इसका आंसर है, इसे दिल्ली के राजा कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाना शुरू किया था। इसके बाद दिल्ली के राजा इल्तुतमिश ने इसमें तीन मंजिलें जोड़ दी। दिल्ली में भूकंप आया, इस भूकंप से मीनारों में दरारें आ गईं। उस समय के राजा फिरोज तुगलक ने इसकी मरम्मत करवा दी और एक मंजिल और बनवा दी। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.